बैंकों के विलाय के विरोध में जो संभावना है उसके विरोध में पूरे देश में हर्ताल चल रही है आप देखिए इरायपूर में भी जो बैंक कर्मी है वो इस वक्त हर्ताल पर हैं बैंकों के विलाय का यह विरोध है केंदर सरकार के पती जो नाराजगी है वो किस प्रक कि केंदर्य वियोदी नीटी जो है मर्जर उसके खिलाप है और इससे मर्जर की स्थिती में बैंकों का विलय हो रहा है जिसमेंसे अभी ढूम देख रहे थे की नर्य बाजिक है केद्र सरकार की फिलाफ वह किस प्रकार की नारेबाजी थी आप लोगों के लोगों यौन लोगों के चलिलाफ यूस को में केनद की लिए डिले बनक दोसरे कि नियुटर हुप una साथ-साथ, इनका सबसे बड़ा एंडिये गमेंट का है, ये एंपिये रिकोबरी में किसी किसम की सर्थ कानून नहीं बनाया है, लगातार बड़े-बड़े लोन हो रहा है और उनी के जो पॉलिटिशियन है उनके प्रोभाव के दारा हो रहा है और जितने भी बड़े लोन है सारे बैड हो रहा है जो हमारी जो गाड़ी खून-पशिने की कमाई है जनता की कमाई है वो गठर में जाने का पूरा साजी सुरची जा रही है कि इसका ट्रांजिक्शन प्रभावित हो गए अंदाजन अगर कम से कम बंद्रा से 20 करोड रूपिया हाफ है यह हैं यह हैं बैंक की हरताल आप देख रहे हैं यहां पर कि कैसे लोग खड़े हुए हैं और जिस प्रकार से यह हरताल जो चल रही है उससे यह बात इसपस्थ हो जाती है कि कर्वशारियों में काफी आक्रोश है और यह आक्रोश केंदर सरकार की नीतियों की खिलाप है अब देखना यह भी होगा कि दीपा वली के वक्त इस प्रकार से हरताल आई है उसका असर क्या देखने को मिलता है सुराज एक्स्प्रेस के लिए रायपूर से धीरे प्रकेंदर की रिको स्वाम